हेलो फ्रेंड्स, चलिए आज हम डिफरेंशियल कैलकुलस के Asymptotes टॉपिक के लास्ट लेक्चर के तरफ बढ़ते हैं। इसके पहले हम दो लेक्चर्स कर चुके हैं जिसमें हम ये देख चुके हैं कि Asymptotes कैसे निकलते हैं, Asymptotes क्या होता है, होता क्या है, और बाकी और भी कुछ देखे थे। चलिए आज हम इस टॉपिक का बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर की तरफ बढ़ते हैं, Intersection of Asymptotes. ठीक है, वीडियो आप अच्छे से देखिए, समझिए। लिखने का, वीडियो देखने के टाइम में लिखने का ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैं lecture notes description में दे दूंगा। चलिए शुरू करते हैं। ये टॉपिक शुरू करने से पहले मैं दो तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बोल देते हैं। क्या कहा है कि any asymptotes of a curve of n degree cuts the curve in n minus two points. मान लीजिए कोई भी कर्व आपको दिया हुआ है, मतलब एन डिग्री का कोई भी कर्व दिया हुआ है, तो वो कर्व का कोई भी एक Asymptotes आप उस कर्व को एन माइनस टू पॉइंट्स में काट करेगा। मतलब क्या कहा है कि मान लीजिए आपके पास एक कर्व दिया हुआ है जिसका डिग्री है, मतलब इसका एक्स और वाई का सबसे बड़ा पावर होगा, मान लीजिए फोर, फोर डिग्री का कोई भी कर्व आपको दिया हुआ है, तो फोर डिग्री कर्व का कोई भी एक Asymptotes ये कर्व को एन माइनस टू पॉइंट में काट करेगा, मतलब दो पॉइंट में काट करेगा, क्योंकि फोर एन फोर है तो four minus two, two points में काट करेगा। ठीक है, फिर क्या कहा है, any curve of n degree must have at most n asymptotes. मतलब क्या कहा, कोई भी मान लीजिए आपको एक कर्व है जिसका एन डिग्री है तो उसमें ज़्यादा से ज़्यादा एन ही Asymptotes होगा, उससे कम हो सकता है लेकिन इससे ज़्यादा नहीं होगा। ठीक है, मतलब मान लीजिए आपके पास एक कर्व है जिसका एक्स और वाई का सबसे बड़ा पावर है फोर, मान लीजिए ये भी फोर डिग्री का एक कर्व दिया हुआ है मान लीजिए, तो उस कर्व में ज़्यादा से ज़्यादा कितना Asymptote होगा, फोर Asymptotes ही होगा। ठीक है, फिर क्या कहा है, the n asymptotes of the curve of n degree cut the curve in n minus two points. ठीक है, अभी देखिए Asymptotes एन डिग्री का अगर है, मतलब एन डिग्री का अगर कर्व हुआ तो इसमें कितना Asymptotes होगा, एन ही Asymptotes होगा ज़्यादा से ज़्यादा, ज़्यादा इसमें से हम देख सकते हैं। और एक Asymptotes कितने पॉइंट में काट करता है, एन माइनस टू पॉइंट्स में, तो मतलब टोटल Asymptotes मिला के टोटल Asymptotes जितना है एक कर्व का, वो पूरे कर्व को ज़्यादा से ज़्यादा कितने पॉइंट में कट करेगा, n into n minus two points में। ठीक है, फिर देखिए if equation of the curve of the nth degree can be put in the form of fn plus fn minus two, मतलब आपको अगर nth degree का कोई भी एक कर्व दिया हुआ है और इसको आप इस फॉर्म में आप अगर लिख पाए कि fn plus fn minus two equal to zero. अभी इसमें fn और fn minus two क्या है, fn is the product of n asymptotes of the curve. n degree का कर्व में कितना Asymptotes ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है, n Asymptotes हो सकता है। तो fn क्या है, वो सारे n Asymptotes का इक्वेशन का प्रोडक्ट। ठीक है, और fn minus two क्या है, of n degree at the most. fn minus two भी एक इक्वेशन है, मतलब जो, जो क्या होगा n माइनस टू डिग्री का ज़्यादा से ज़्यादा उसमें n माइनस टू डिग्री का होगा, मतलब उसमें x और y का power n minus two degree का सबसे ज़्यादा है, n माइनस टू का ही होना पड़ेगा पावर, उससे ज़्यादा नहीं हो सकता। Then n into n minus two points of the intersection of the curve and its asymptotes lie on the curve f n minus two equal to zero. तो उस कर्व में जो n into n minus two points होगा, मतलब Asymptotes मिल, पूरे Asymptotes मिला के उस Curve को जो n into n minus two points में काट करेगा वो सारे पॉइंट्स कहाँ पे लाई करेगा, यही पॉइंट पे लाई करेगा। अभी इसका एक एग्जांपल देखने से आपको अच्छे से समझ में आएगा। देखिए एक example, find the asymptotes of the curve x square y minus x y square plus x y plus y square plus x minus y equal to zero. ये आपको एक Curve दिया हुआ है, इसका Asymptotes निकालने को कहा है और क्या कहा, and show that they cut the curve in three points which lie on the line x plus y equal to zero. मतलब इसका जितना भी Asymptotes होगा वो Curve को तीन पॉइंट्स में काट कर रहा है बोला, वो दिखाने को बोला। और x plus वो तीनों पॉइंट कहाँ पे लाई कर रहा है, ये लाइन पे लाई कर रहा है, वो दिखाने को बोला। अभी देखिए तीन पॉइंट्स में कट कर रहा है, उसको दिखाने में कुछ नहीं है क्योंकि मैं पहले ही वो पॉइंट में लिख दिया था कि Curve का ये Curve कितने डिग्री का है, तीन डिग्री का, तो तीन डिग्री का है तो एन डिग्री का है तो n into n minus two points में कट करेगा, तो तीन डिग्री का है तो कितने पॉइंट में कट करेगा, three into three minus one points में, मतलब थ्री इंटू वन पॉइंट्स में, मतलब थ्री पॉइंट्स में कट करेगा, ठीक है। तो अभी मुझे क्या दिखाना है, Asymptotes फाइंड करना है, उसके बाद दिखाना है कि ये जो तीनों पॉइंट्स है, ये Asymptotes Curve को जो तीन पॉइंट्स में कट करेगा, तीनों पॉइंट ये लाइन पे ही रहेगा, लाई करेगा, ठीक है। तो Asymptotes निकालने के लिए आप हमारे पिछले वीडियोस को देख सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, ठीक है। Asymptotes क्या क्या है, मैं इस, इसमें डायरेक्ट लिख रहा हूँ। Asymptotes क्या क्या है, y equal to zero, x equal to one, x minus y plus two equal to zero, ठीक है। तो जॉइंट इक्वेशन, ये Asymptotes का जॉइंट इक्वेशन अगर हम लिखेंगे, जॉइंट इक्वेशन मतलब क्या, प्रोडक्ट, वो इसमें लिखा था हम एफ एन इक्वल टू क्या था, प्रोडक्ट, ये तीनों इक्वेशन का प्रोडक्ट। तो तीनों इक्वेशन का प्रोडक्ट मैं कर लिया, एक्स, एक्स इक्वल टू वन को लिख दिया, एक्स माइनस वन, और ये तो डायरेक्ट ही है, तीनों को प्रोडक्ट कर दिया। ये तीनों को प्रोडक्ट करने के बाद क्या आया, ये आया मेरा, एक्सपांड करने के बाद, प्रोडक्ट करके एक्सपांड करने के बाद ये आया, ठीक है। Equation of the curve can be written as, तो हम इक्वेशन ऑफ एक्सपांड, तो ये Asymptotes का प्रोडक्ट को, तो Asymptotes का इक्वेशंस का प्रोडक्ट तो हम निकाल लिया। इसके बाद Asymptotes का प्रोडक्ट के साथ मिला के हम ये Curve का इक्वेशन को ऐसे मतलब मिला के लिख सकते हैं। कैसे, Curve का इक्वेशन था x square y minus x y square plus x y plus y square minus y था, माइनस वाई का हम क्या लिख दिया, minus two y plus x minus plus y लिख दिया, तो plus two minus two y plus y मिला के माइनस वाई हो गया। तो ये हो गया मेरा एफ थ्री, मतलब ये क्या था, ये था मेरा ये equation of product of asymptotes, ठीक है। तो एफ थ्री हो गया ये और एफ वन ये हो गया। एफ थ्री देखिए, ये एफ थ्री अगर है ना तो एफ वन क्या होगा, ये वन डिग्री का है ना, वन डिग्री का है, तो मतलब क्या होगा, जो तीन पॉइंट्स है Asymptotes जो Curve को तीन पॉइंट्स में काट करेगा वो कहाँ पे लाई करेगा, ये पॉइंट पे ही, ये लाइन पे ही लाई करेगा। तो where the points of intersection lies, ठीक है, ये समझ में आ गया। फिर इसको निकालने का दूसरा तरीका भी है, ये तो एक तरीका हो गया। दूसरा तरीका हम दूसरे एग्जाम्पल में दिखा देते हैं। ये यही दो तरीके का प्रॉब्लम्स आता है ये टॉपिक में। चलिए ये दिखा देने से आपको अच्छे से समझ में आएगा। दूसरा तरीका ये है, दूसरा तरीका, show that the asymptote of the curve, ये Curve दिया हुआ है आपको x square minus four y square into x square minus nine y square plus five x square y minus five x y square minus thirty y cube plus x y plus seven y square minus y equal to zero. ये आपको एक Curve दिया हुआ है, ठीक है। क्या कहा है कि दिखाने को cut the curve in eight points. ये Asymptotes जितना भी Asymptotes है वो Curve को कितने पॉइंट में कट कर रहा है, एट पॉइंट्स में, which lie on a circle. And ये आठों पॉइंट कहाँ पे लाई करेगा, एक सर्कल पे लाई करेगा, वो भी दिखाने को कहा है। आठ पॉइंट्स में कट कर रहा है, ये दिखाने का तो कुछ नहीं, क्योंकि मैं पहले ही बोल दिया था ये Curve कितने डिग्री का है, फोर डिग्री का है। देखिए ये इसको एक्सपांड करने से x square into x square एक आएगा, एक्स टू the four आएगा, मतलब एक्स का सबसे बड़ा पावर क्या आएगा, फोर ही आएगा और नहीं आएगा। आप इसको एक्सपांड करने से देख सकते हैं। तो मतलब ये क्या कितने डिग्री का है, फोर डिग्री का, और फोर डिग्री का होने से उसमें क्या लिखा था, n into n minus two points में कट करेगा, मतलब four into four minus two points में, तो four minus two two, four into two eight points में कट करेगा। तो एट पॉइंट्स में कट करेगा, इसको दिखाने का तो कुछ नहीं है। अभी हम लोगों को और क्या दिखाना है, इसका Asymptote निकालना है और दिखाना है कि जो एट पॉइंट्स में कट करेगा ये एट पॉइंट्स कहाँ पे लाई करेगा, एक सर्कल पे लाई करेगा। चलिए तो इक्वेशन ऑफ द Asymptotes हम डायरेक्ट लिख दिया, इसको फिर से आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप उधर से जाके Asymptotes कैसे निकालना होता है वो सारे वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। तो Asymptote इतना है Asymptotes, ये चार Asymptotes है मेरा। तो इसका जॉइंट इक्वेशन क्या होगा, मतलब चारों का प्रोडक्ट कर दिया, प्रोडक्ट करके लिख दिया। प्रोडक्ट करने के बाद मैं क्या करूंगा कि इसको जहां तक हो सके, मतलब जितना तक हो सके ये इक्वेशन ऑफ Curve के साथ मिला के लिखने का मतलब कोशिश करूंगा। तो इसको हम मिला के यहाँ तक लिखा ये, लेकिन Curve का इक्वेशन नहीं है, ये इक्वेशन है, ये जॉइंट इक्वेशन। आप इसको एक्सपांड करके और इसको एक्सपांड करके देख सकते हैं, सेम ही इक्वेशन है, ठीक है। नाउ आप क्या करेंगे, subtracting the equation of asymptotes from the equation of curve. Equation of curve से इक्वेशन ऑफ Asymptotes को सब्ट्रैक्ट करेंगे। इक्वेशन ऑफ Curve क्या था मेरा, पहले का, पहले का जो Curve था, इससे हम इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे। इसको सब्ट्रैक्ट करने के बाद जो आएगा उसी में जो एट पॉइंट्स है वो लाई करेगा, ठीक है। ऐसे भी आप कर सकते हैं। अब डायरेक्ट इक्वेशन ऑफ Curve को एक्सपांड कर लीजिए, इक्वेशन ऑफ Asymptotes का प्रोडक्ट को एक्सपांड कर लीजिए पूरा, एक दूसरे Curve का इक्वेशन से इसको सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, जो बाकी रहेगा उसी इक्वेशन में वो सारे पॉइंट्स जितने पॉइंट्स में कट करेगा वो लाई करेगा, ठीक है। Hence the points of intersection lie on the circle x square plus y square equal to one, यही दिखाना था। फिर हम इधर लिख दिया है this problem can also be solve by using method of exercise one. ये नहीं कि ये प्रॉब्लम को इसी तरीके से ही सॉल्व करना पड़ेगा, आप उधर से वो एग्जाम्पल वन में जो मेथड दिखाया उसी से भी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। उसमें क्या होता, मेरा एफ माइनस टू निकलना था तो एफ टू आता, क्योंकि ये चार डिग्री का है तो एफ फोर एन के जगह में फोर होता, तो एफ टू, एफ टू मेरा क्या आता, आप अगर उससे देखेंगे ये, ये प्रॉब्लम को तो x square plus y square equal to one आता, ठीक है, और उसी में ये सारे पॉइंट लाई करता है। चलिए एक लास्ट टॉपिक की तरफ देखते हैं।
क्या है कि वो एसिम्टोट्स इन पोलर कोऑर्डिनेट्स। अभी इतना, इतने देर तक हम जो एसिम्टोट्स निकालना, एसिम्टोट्स का इंटरसेक्शन निकालना Curve के साथ जो कुछ भी देखा वो क्या था, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स में। अभी अगर मेरा कोई भी पोलर, पोलर Curve दिया, पोलर Curve दिया तो उसका हम, अम, एसिम्टोट्स कैसे निकालेंगे। तो इसका वर्किंग रूल क्या है, मतलब हम क्या क्या करेंगे। पोलर का कोऑर्डिनेट देगा मतलब उसको आर और थीटा के फॉर्म में देगा, R theta, R equal to F theta होता है पोलर फॉर्म। तो पोलर फॉर्म मतलब आर और एफ के, आर और थीटा के फॉर्म में देगा। तो हम क्या करेंगे, पहले आर को वन बाई यू में चेंज करेंगे, change R to one by U and find limit u tends to zero theta. तो हम लिमिट थीटा निकालेंगे, लिमिट थीटा निकालेंगे कैसे, जब यू टेंड्स टू जीरो होगा, ठीक है। ये वर्किंग रूल फिर मैं एग्जांपल देके आपको समझा दूंगा। वर्किंग रूल आप थोड़ा थोड़ा देख लीजिए, उसके बाद एग्जांपल देने से आपको अच्छे से समझ में आएगा। फिर ये जो लिमिट में निकाला, मान लीजिए वो थीटा वन है, ये थीटा वन है, तो मैं नि-, मुझे क्या निकालना पड़ेगा, minus d theta by d u और उसका लिमिट, मतलब limit minus d theta by d u as when u tends to zero and theta tends to theta one. तो जो लिमिट आएगा वो मान लीजिए मेरा पी है, तो p equal to r sine theta one minus theta जो होगा, थीटा वन तो इसमें से निकाला था, theta one equal to limit u tends to zero theta, वही होता है मेरा एसिम्टोट्स का फॉर्मूला। अब अभी एक एग्जाम्पल देख लीजिए, अच्छे से समझ में आएगा। एग्जाम्पल में क्या कहा है, फाइंड द एसिम्टोट्स ऑफ, ये एक पोलर Curve है, r theta equal to a, r और थीटा के फॉर्म में दिया हुआ है, ए तो कांस्टेंट है, ठीक है। तो मुझे क्या करना था, r equal to one by u लिखना था। पहले, पहले स्टेप में मुझे क्या कहा था, r equal to one by u लिखना था, आर को वन बाई यू के फॉर्म में चेंज करना था। तो मैं r equal to one by u लिख दिया। R equal to one by u लिखने के बाद तो r equal to one by u होने से थीटा इक्वल टू क्या होगा, इसमें से theta equal to a u हो जाएगा, ये यू इधर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन होकर जाएगा। फिर क्या निकलना था, limit u tends to zero theta निकलना था। तो इसमें से थीटा लिमिट थीटा होने से यू टेंड्स टू जीरो होने से यू की जगह में जीरो बिठाने से मेरा क्या हो जाएगा, limit u tends to zero theta zero हो जाएगा। तो मेरा वही क्या था, यही क्या होता था, theta one, theta one equal to limit u tends to zero theta equal to zero, ठीक है। तो मेरा theta one equal to zero आ गया। अभी क्या निकलना था, minus d theta by d u. इसके लिए क्या करना है, यू इक्वल टू मेरा क्या है, इसमें से यू इक्वल टू हम क्या लिख सकते हैं, थीटा, थीटा बाई ए, फिर d u by d theta equal to one by a लिख सकते हैं। D u by d theta को थीटा के रेस्पेक्ट में यू को डिफरेंशिएट किया तो थीटा तो चला जाएगा और वन बाई ए कांस्टेंट है वो निकल जाएगा। तो d theta by d u इसको उल्टा कर देने से क्या होगा, ए हो जाएगा, ठीक है। फिर माइनस करने से दोनों साइड में माइनस में माइनस से मल्टीप्लाई करने से, क्योंकि मुझे चाहिए minus d theta by d u, वो हम वर्किंग रूल में ही कहा था minus d theta by d u मुझे चाहिए, तो minus d theta by d u equal to क्या होगा मेरा, माइनस ए होगा। अभी मुझे निकालना था लिमिट, इसका लिमिट निकालना था, limit of minus d theta by d u as u tends to zero theta tends to theta one. लेकिन इसमें देखिए डायरेक्ट कांस्टेंट ही है, थीटा मेरा क्या भी कुछ भी हो, theta tends to theta one कुछ भी हो, यू टेंड्स टू जीरो कुछ भी हो, ये कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि इसमें यू और थीटा है ही नहीं, इसलिए इसका लिमिट भी क्या होगा, माइनस ए ही होगा। और इसका लिमिट जो होता था वो क्या होता था, पी, और पी इक्वल टू क्या होता था, r sine theta one minus theta, ठीक है। तो पी इसके जगह में हम क्या लिखेंगे, माइनस ए, और आर साइन थीटा वन क्या था मेरा, theta one equal to zero था, ठीक है। तो theta one minus zero. देखिए जीरो थीटा वन के जगह में जीरो बीटा दिया, थीटा वन माइनस थीटा, फिर minus A equal to R sine theta minus zero minus theta, तो ये माइनस बाहर आ जाएगा, minus R sine theta, minus दोनों साइड से कैंसिल हो जाएगा, फिर A equal to R sine theta. यही मेरा क्या है इक्वेशन ऑफ द एसिम्प्टोट्स, ये Curve का इक्वेशन ऑफ द Asymptotes है, ठीक है। ऐसे आप पोलर Curve का Asymptote निकाल सकते हैं। अभी हम दो तीन ये प्रॉब्लम्स आपके लिए दिए हैं, आप ये खुद से ट्राई कर सकते हैं।
क्या क्या दिया है, R equal to A theta by theta minus one, R equal to A tan theta, R into one minus e to the power theta equal to A. ये सारे प्रॉब्लम्स को आप खुद से ट्राई कीजिए। अगर
नहीं आता है तो आप कमेंट में बताइए, आता है तब भी कमेंट में बताइए, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही, थैंक यू।